हेलो स्टूडेंट्स, गुड इवनिंग। आज क्लास इलेवन की वर्कशीट आई है एक बार फिर से, और ये क्लास इलेवन से संबंधित है। पंद्रह नौ के स्थान पर ये सत्रह नौ को आई है, क्योंकि सोलह को भी अवकाश था। परमाणु की संरचना से संबंधित पांच सवाल है। यहाँ आपका नाम और यहाँ विद्यालय का नाम आ जाएगा। बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल हैं, वीडियो में अंत तक बने रहिएगा और पांचों सवाल वो वन बाई वन हल करके अपने नोटबुक में लिख लीजिएगा। ये आपके भविष्य में बहुत उपयोगी साबित होने वाले हैं। ये वर्कशीट वाला पैटर्न बहुत ही अच्छा है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। पहला सवाल है, प्लांक का क्वांटम सिद्धांत को समझाइए। तो प्लांक अपने क्वांटम सिद्धांत में क्या कहता है कि परमाणु विविक्त मात्राओं में यानी टुकड़ों में, विविक्त मात्राओं में, क्योंकि द्रव्य या पदार्थ परमाणुओं से मिलकर बना हुआ है, तो परमाणु विविक्त मात्राओं में ऊर्जाओं का ऊर्जाओं का उत्सर्जन या अवशोषण करते हैं। टुकड़ों या पैकेट्स के रूप में ऊर्जाओं का उत्सर्जन या फिर अवशोषण करते हैं। अब ऊर्जा की जिस न्यूनतम मात्रा का अवशोषण होता है एक बार में, वो कहलाता है क्वांटम। ऊर्जा की जिस न्यूनतम मात्रा का न्यूनतम मात्रा का अवशोषण या उत्सर्जन एक बार में होता है, अवशोषण या उत्सर्जन एक बार में होता है, उसको क्या कहते हैं? उसको क्वांटा या क्वांटम के नाम से जाना जाता है। क्वांटा या क्वांटम के नाम से जाना जाता है। क्लियर? उसके बाद क्वांटा या फोटोन की ऊर्जा उसकी आवृत्ति के समानुपाती होती है, यानी ई समानुपाती न्यू, समानुपाती के चिन्ह हटा करके और अपन लिख सकते हैं, ये कांस्टेंट देते हैं एच न्यू। एच यहाँ प्लांक स्थिरांक है जिसकी वैल्यू होती है six point six two six into ten to power minus thirty four joule second. ये होता है एच प्लांक स्थिरांक। क्लियर? ये है क्वेश्चन नंबर वन। नेक्स्ट है, प्रकाश की तरंग दैर्ध्य सात सौ एम एम है तो एक क्वांटम की ऊर्जा ज्ञात कीजिए। अब आपको पता है तरंग दैर्ध्य दे रखी है, तो तरंग दैर्ध्य होती है लेमदा, और लेमदा बराबर न्यू बराबर होता है सी बटा लेमदा, और लेमदा बराबर हो जाएगा सी बटा न्यू। तो तरंग दैर्ध्य दे रखी है, आवृत्ति निकाल लेंगे। क्यों? क्योंकि क्वांटम की ऊर्जा ई से निकालेंगे बराबर होता है एच न्यू, अपने पास ये नहीं है न्यू, तो न्यू निकालने के लिए फॉर्मूला होता है न्यू बराबर हो जाएगा सी बटा लेमदा, और सी आपको पता है ये होती है प्रकाश की चाल तीन गुणा दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड। लेमदा दे रखा है सात सौ गुणा मिलीमीटर माइनस तीन मीटर, मिलीमीटर को मीटर में बदलेंगे दस की पावर माइनस तीन से गुणा कर देंगे, मीटर से मीटर कट जाएगा। ये दो प्लस की तीन माइनस की एक माइनस की बच जाएगी, ऊपर जा कर के ये आठ की जगह कितनी हो जाएगी, नौ हो जाएगी, ये कट जाएगा। तो ये क्या बच गया, ये हो गया तीन गुणा दस की पावर नौ और बटे सात। ये अपनी क्या आ गई, ये अपनी आ गई फ्रीक्वेंसी, आवृत्ति। इसको लिख सकते हैं अपन तीस बटा सात गुणा दस की घात आठ। सात का भाग दोगे तो सात चौके अट्ठाईस, दो बच गए, सात दूनी चौदह, छः बच गए, सातों आटा छप्पन, चार पॉइंट अट्ठाईस गुणा दस की घात दस की घात आठ और प्रति सेकंड। ये आ गई आवृत्ति। अब आगे बढ़ते हैं अपन, आवृत्ति कितनी आ गई, चार पॉइंट अट्ठाईस गुणा दस की घात आठ प्रति सेकंड बराबर किसके, न्यू के। ये आवृत्ति आ गई। अब ऊर्जा ज्ञात कर लेंगे। ई बराबर एच है छः पॉइंट छः दो छः यानी प्लांक स्थिरांक गुणा दस की घात माइनस चौंतीस जूल सेकंड और गुणा कर दो चार पॉइंट अट्ठाईस गुणा दस की घात आठ प्रति सेकंड से। तो सेकंड से सेकंड प्लस माइनस कैंसिल, चौंतीस में से आठ गए छब्बीस और इनको गुणा कर दो बस छः पॉइंट छः दो छः गुणा चार पॉइंट अट्ठाईस गुणा दस की घात माइनस छब्बीस जूल, ये आ जाएगी एनर्जी। तो अपने को पहले क्या करना है, तरंग दैर्ध्य से आवृत्ति निकालनी है और उसके लिए रिलेशन क्या है, न्यू बराबर होता है सी बटा लेमदा, ये काम में लेना है। तो ये ज्ञात करनी है। ये प्रकाश की चाल फिक्स होती है तीन गुणा दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड। लेमदा दे रखा है, इसको मिलीमीटर को मीटर में कन्वर्ट कर लेंगे। फिर न्यू जो आएगा उसको ई बराबर एच न्यू वाले फॉर्मूले में रख करके उत्तर निकाल लेंगे। क्लियर। नेक्स्ट है प्रकाश विद्युत प्रभाव क्या है। तो सक्रिय धातु, सक्रिय धातु जो आसानी से इलेक्ट्रॉन त्यागती है, जैसे पोटेशियम, रुबिडियम, सीजियम पर उपयुक्त आवृत्ति वाला प्रकाश डालने पर, उपयुक्त आवृत्ति का वाला प्रकाश डालने पर धातुओं की सतह से इलेक्ट्रॉन निकलते हैं। धातुओं की सतह से इलेक्ट्रॉन निकलते हैं। इस परिघटना को प्रकाश विद्युत प्रभाव कहते हैं। सक्रिय धातुएं हैं पोटेशियम, रुबिडियम, सीजियम की सतह पर जब उपयुक्त आवृत्ति वाला प्रकाश डालते हैं तो इन धातुओं की सतहों से इलेक्ट्रॉन निकलते हैं। इस परिघटना को प्रकाश विद्युत प्रभाव के नाम से जाना जाता है। क्लियर। नेक्स्ट है अवशोषण स्पेक्ट्रा और उत्सर्जन स्पेक्ट्रा में क्या अंतर है। तो ये अपने को वास्तविक रूप में मिलने वाला स्पेक्ट्रा है और अवशोषण स्पेक्ट्रा है एक तरीके से वास्तविक या उत्सर्जन स्पेक्ट्रा का इसका फोटोग्राफिक नेगेटिव, फोटोग्राफिक निगेटिव के समान है। जैसे फोटोग्राफी के अंदर नेगेटिव होती थी पहले जब मेमोरी कार्ड नहीं थे, तो उसके समान है अवशोषण स्पेक्ट्रा, और वास्तविक स्पेक्ट्रा जो मिलता है अपने को वो है उत्सर्जन स्पेक्ट्रा। अवशोषण स्पेक्ट्रा के अंदर कुछ एनर्जी क्या होती है, पदार्थ अवशोषित कर लेता है और शेष को क्या करता है, निष्कासित करता है। इसमें ऊर्जा का अवशोषण होता है और इसमें ऊर्जा का निष्कासन होता है। निष्कासित विद्युत चुंबकीय विकिरणों को रिकॉर्ड करना ही क्या है, उत्सर्जन स्पेक्ट्रा के नाम से जाना जाता है। तो इसमें ऊर्जा का निष्कासन होता है विद्युत चुंबकीय विकिरणों के रूप में और इसमें अवशोषण होता है। नेक्स्ट है बोर परिकल्पना को समझाइए और बोर कक्ष की त्रिज्या ज्ञात करने का सूत्र लिखिए। तो बोर परिकल्पना में क्या कहता है, बोर ये कहता है कि नाभिक के चारों ओर कुछ वृत्ताकार पथ पाए जाते हैं इस प्रकार से, जिनमें इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हैं। इन वृत्ताकार पथों को क्या कहते हैं, कोश या कक्षा कहते हैं। कोश या कक्षा। अब इलेक्ट्रॉन केवल उन्हीं कक्षाओं में गति कर सकते हैं जिनके कोणीय संवेग का मान M V R N H upon H upon two pi का पूर्ण गुणज हो। ये कुछ बोर परिकल्पना की मुख्य मुख्य बातें। तो मुख्य बात यही है बोर परिकल्पना के अनुसार कि नाभिक के चारों ओर इलेक्ट्रॉन जिन वृत्ताकार पथों में चक्कर लगाते हैं वो कोश या कक्ष कहलाते हैं। क्लियर। अब इसके अंदर एक चीज़ और है कि बोर कक्ष की त्रिज्या ज्ञात करने का सूत्र आर एन बराबर point five two nine N square बटा जेड एंगस्ट्रॉम, ये होता है त्रिज्या ज्ञात करने का फॉर्मूला। किसी भी कक्षा की एन यहाँ क्या है, कोई भी कक्षा की त्रिज्या जिसकी भी अपन आर तो रेडियस हो गई, एन किसी भी कक्षा की हो गई, point five two nine N square बटा जेड एंगस्ट्रॉम। जेड परमाणु क्रमांक है और एन कक्षा की संख्या है। एंगस्ट्रॉम आप जानते ही हो, एक एंगस्ट्रॉम बराबर दस की घात माइनस दस मीटर होता है।
तो ये थे आज के पांच सवाल। मिलते हैं एक नई वीडियो में। लाइक शेयर सब्सक्राइब बनता है।